हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का StudyIQ. StudyIQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे यहाँ पर। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो संबंधित है एक archaeologist से, जिनका नाम था r Nagaswamy. R Nagaswamy Bharat के प्रसिद्ध archaeologist थे, जिन्होंने एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। आज से करीब 30 साल पहले Chola era की एक ब्रॉन्ज की मूर्ति को UK से वापस लाया गया था। एक लंबी लीगल बैटल के बाद ये मूर्ति जो है वो भारत आई थी। इस मूर्ति को वापस लाने में r Nagaswamy ने एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। हम इनके विषय में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि कुछ दिन पहले r Nagaswamy का निधन हो गया है, तो विस्तार से इनके बारे में समझें। अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, यूपीएससी 2022 के exam को आप टारगेट कर रहे हैं, StudyIQ dot com या StudyIQ की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स शुरू किया गया है। इस कोर्स की मदद से आप बहुत अच्छे से इस exam की तैयारी कर पाएंगे, तो डेफिनेटली इस कोर्स में Enrol करें। तो एक प्रसिद्ध archaeologist और padma bhushan अवार्डी, इनको padma bhushan से नवाजा गया था, जिनका नाम था श्री r Nagaswamy, जो तमिलनाडु डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी के सबसे पहले निर्देशक भी थे, उनका 91 वर्ष की आयु में निधन हो गया। कुछ दिन पहले इनकी मृत्यु हो गई। He was instrumental in restoration of various archaeological monuments. इन्होंने देश के अंदर बहुत सारे पुरातात्विक स्मारकों को वापस लाने में एक बहुत अहम भूमिका निभाई थी। रिस्टोरेशन बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स का इनके द्वारा किया गया था। तो इनके विषय पे हम लोग बात करें, दरअसल 1980s की बात है। इनके व्यापक ज्ञान और अनुभव के आधार पर excavating temple towns in search of rare bronze, he led to bringing back of Pathur Nataraja idol was halted as a triumph. दरअसल हुआ क्या, 1980 की बात है, एक प्रसिद्ध नटराजा मूर्ति, नटराज आप जानते हैं भगवान शिव का नृत्य करता हुआ रूप, तो Chola era की नटराजा मूर्ति जो कि तमिलनाडु के थांजावुर जिले के पाथुर गांव से एक मंदिर से चुरा ली गई थी, बाद में वो मूर्ति जो है वो UK में मिली। इस मूर्ति को देश में वापस लाने में इन्होंने बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। इनकी नॉलेज, इनके एक्सपीरियंस के बेसिस पर ही पॉसिबल हो पाया कि भारत की मूर्ति जो है वो भारत में वापस आ पाई। आगे मैं बात करूंगा कि किस तरीके से इनकी नॉलेज और इनके एक्सपीरियंस ने कोर्ट के अंदर एक अहम रोल जो है वो प्ले किया। ये थे archaeologist श्री Nagaswamy, और ये है पाथूर की नटराजा मूर्ति, Chola काल की, चोल साम्राज्य की, Chola युग की ब्रॉन्ज की ये मूर्ति थी। इस मूर्ति को लेकर के एक लंबी लीगल लड़ाई जो है वो UK के अंदर चली और अल्टीमेटली इनकी इनकी बदौलत, नागास्वामी जी की बदौलत ये तय हो पाया कि ये मूर्ति जो है वो भारत की थी। तो 30 साल पहले the return of bronze idol of Lord Nataraja belonging to the twelfth century from London after a protracted legal battle created sensation in Tamil Nadu. आज से तीस साल पहले की बात होगी जब बारहवीं शताब्दी की एक मूर्ति लंदन से भारत वापिस आई थी। एक लंबी लीगल बैटल के बाद उसने पूरे ही तमिलनाडु राज्य में एक सनसनी पैदा कर दी थी, क्योंकि पहली बार ऐसा हो रहा था कि किसी राज्य ने, हिंदुस्तान के किसी स्टेट ने किसी फॉरेन कोर्ट के विरुद्ध कोई केस जो है वो जीता हो, यानी कि it was state of Tamil Nadu fighting case against London. तो एक विदेशी कोर्ट के विरुद्ध एक केस जो है वो तमिलनाडु सरकार ने लड़ा और वो जीता भी। It was in this case that veteran archaeologist R. Nagaswamy appeared as a special witness before the High Court of London. इस केस के दौरान r Nagaswamy जो थे वो एक विशेष गवाह के रूप में लंदन के उच्च न्यायालय में पेश हुए और इनकी गवाही के आधार पर यह मूर्ति वापस आई थी। इनकी गवाही जो थी, it was the main factor that led to the court in April 98 to conclude that idol was from the Chola era and was stolen from the Kashi Vishwanath temple in Pathur in Thanjavur district. Tamil Nadu का थांजावुर जिला और वहां पे पाथूर गांव में एक मंदिर था काशी विश्वनाथ टेम्पल, काफी प्रसिद्ध मंदिर है। वहां से बारहवीं शताब्दी की Chola वंश की, Chola युग की ये मूर्ति जो है वो चोरी हो गई थी और 1989 में इनकी गवाही के आधार पर यह प्रूव हो गया कि ये मूर्ति जो है वो भारत से लेकर के जाई गई थी। दरअसल हुआ क्या था, इस मूर्ति को 1976 में भारत से तस्करी करके बाहर ले जाया गया था। 1976 में ये स्मगल हुई and it was found with a Canadian company which according to an order of the Court of Appeal of England and Wales in February 1991 said that it bought the idol in good faith from a dealer in 1982। तो टाइमलाइन थोड़ी सी समझेंगे। 1976 में ये मूर्ति चोरी हो गई, बाद में ये मूर्ति मिली कनाडा की एक कंपनी के पास में और 1991 में कनाडा की इस कंपनी ने यह बयान दिया था कि इन्होंने इस मूर्ति को खरीदा था एक डीलर से 1982 में, यानी कि 1980, 1976 में भारत से यह मूर्ति चोरी होकर के कनाडा पहुंचती है। वहां से 1982 में एक कंपनी, एक कैनेडियन कंपनी इसको खरीदती है और 1991 में यह मूर्ति उस कंपनी के पास पाई जाती है। जैसे ही ये बात का पता चला तो जो स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस थी उन्होंने इस कैनेडियन कंपनी से इस आइडल को, इस मूर्ति को जो है वो जब्त कर लिया और तब से एक लीगल बैटल शुरू हुई किसके बीच में, स्कॉटलैंड यार्ड की पुलिस और इस कैनेडियन कंपनी के बीच में, क्योंकि कैनेडियन कंपनी ने स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस के ऊपर यह मुकदमा दायर किया था कि उन्होंने गैर कानूनी तरीके से एक कैनेडियन कंपनी से एक मूर्ति जो है वो जब्त कर ली है, जिस मूर्ति को उन्होंने खरीदा था 1982 में। तो ये लीगल बैटल जो है वो स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस और कैनेडियन कंपनी के बीच में शुरू हुई। ये कोर्ट तक ये मामला पहुंचा और कोर्ट ने कैनेडियन फर्म की अपील को डिसमिस कर दिया कि नहीं, आप जो कह रहे हैं वो सही नहीं है, ये मूर्ति जो है ये इसको जब्त करके स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस ने सही किया है। जब कोर्ट से कोई राहत नहीं मिली तो कैनेडियन कंपनी जो थी वो इस मैटर को ले गई हाउस ऑफ लॉर्ड्स में, the highest court of appeal in Britain. Britain के अंदर हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर सर्वोच्च अदालत जिसको माना जाता है अपील के लिए, हाउस ऑफ लॉर्ड्स में ये केस जो है वो पहुंच गया। लेकिन वहां भी कैनेडियन कंपनी को कोई राहत नहीं मिली। हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने भी इस मूर्ति को जब्त करना जो है वो सही ठहराया और बाद में इस मूर्ति की ओरिजिन को लेकर के एक लंबा केस चला जिसको Bhaskar Ghorpade, a London based barrister, इन्होंने भारत के बिहाफ पर इस केस को जो है वो लड़ा और इस बात का फैसला हुआ कि ये मूर्ति दरअसल भारत की है, भारत को ये मूर्ति वापस होनी चाहिए। और इस केस के दौरान जो भास्कर घोरपड़े थे उन्होंने इस बात को भी जो है वो कहा कि people of India should now claim other such objects lying in Britain. हमने कुछ दिन पहले भी बात करी थी, भारत से काफी काफी सारे मॉन्यूमेंट्स हों, आइडल्स हों, जो कि चोरी होकर के अलग अलग देशों में पहुंच गए हैं। तो उस समय भास्कर घोरपड़े ने यह बात कही थी, जो लंदन बेस्ड बैरिस्टर थे, कि हिंदुस्तानियों को अब वो समय आ गया था कि भारत के लोगों को अपनी उन सभी वस्तुओं पर दावा करना होगा जो अलग अलग देशों में मौजूद थी, जो भारत से ब्रिटिश काल के दौरान ले जाई गई थी। ये पूरा का पूरा फैसला हुआ और 1991 में ये statue जो है was formally handed over to then high commissioner of India to United Kingdoms. 1991 में ये पूरा का पूरा मामला जो है इस पे फैसला आया कि नहीं, ये मूर्ति जो है वो भारत की है। ये मूर्ति फिर उस समय के जो भारत के हाई कमिश्नर थे यूनाइटेड किंगडम में उच्चायुक्त थे, उनको ये मूर्ति सौंपी गई और उन्होंने इस मूर्ति को हैंड ओवर किया किसको? तत्कालीन मुख्यमंत्री तमिलनाडु की स्वर्गीय जयललिता जी को। यानी कि एक लंबी लीगल बैटल के बाद ये मूर्ति जो है वो फाइनली तमिलनाडु पहुंची और जिस वजह से एक बहुत ही ज्यादा बड़ा केस जो है, एक बहुत बड़ी विक्ट्री जो है इसको भारत की तरफ से देखा गया। लेकिन ये पूरा का पूरा फैसला हुआ कैसे, कि किस बेसिस पे ये डिसाइड हुआ कि मूर्ति जो है वो भारत की है, इसमें रोल था r Nagaswamy जी का। दरअसल हुआ क्या, इस मूर्ति को जब नागास्वामी जी को बतौर as an archaeologist, as an expert इस मूर्ति के ओरिजिन के बारे में कोर्ट के अंदर पूछा गया गवाह के रूप में, तो उन्होंने कहा कि इस मूर्ति को जब आप Study करें, इसके नीचे टर्माइट्स ने, दीमक ने अपना घर बना रखा है और दीमक ने अपना घर बनाने के लिए जो मिट्टी इस्तेमाल की है वो मिट्टी साइंटिफिकली कहां से आती है? It comes from Pathur village, जो कि तमिलनाडु के थांजावुर जिले में है। यानी कि this was enough to explain, ये प्रूफ जो है वो काफी था इस बात को साबित करने के लिए कि मूर्ति का ओरिजिन जो है वो भारत में है, क्योंकि इस मूर्ति के नीचे दीमक ने अपना घर बना रखा था और दीमक ने घर बनाने के लिए जो मिट्टी इस्तेमाल की थी वो पाथुर गांव की उस मंदिर की थी जहां से इस मूर्ति को चुराया गया था, जो कि ओरिजिनली इस मंदिर का ओरिजिन जो है वो बताया जाता था। यानी कि इतनी एक माइन्यूटेस्ट डिटेल को स्टडी करने के अपना बयान इन्होंने दिया था, जिस बेसिस पे जो कि एक मेजर ब्रेक थ्रू ब्रेक थ्रू बना इस केस में और जिसकी वजह से ये मूर्ति वापस पहुंची। The evidence provided by the termites in the British court was unimpeachable and established the origin and identity of the uh, idol. एक साक्ष्य, एक अनइम्पीचेबल एविडेंस था जिसको झुठलाया नहीं जा सकता, जिसपे कोई क्वेश्चन जो है वो नहीं किया जा सकता। तो और ये कैसे संभव हुआ? ये संभव हुआ था सिर्फ और सिर्फ इन r nagaswamy जी की वजह से, क्योंकि उन्होंने over the period of time इतनी उनको नॉलेज थी, इतना उनको ज्ञान था, इतना एक्सपीरियंस था, जिस बेसिस पे उन्होंने इस मूर्ति को भारत लाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। और इसी वजह से इस तरीके से ये बारहवीं शताब्दी की मूर्ति जो है वो यूनाइटेड किंगडम लंदन से भारत को वापस जो है वो मिल गई थी। ये मूर्ति थी नटराजा मूर्ति पाथुर, पाथुर गांव से थांजावुर जिले में ये मूर्ति जो है वो ओरिजिनली मौजूद थी, इस वजह से इसको पाथुर नटराजा का नाम दिया गया। नटराजा आप जानते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में तस्वीर भी दिखाई थी, लॉर्ड ऑफ द डांस, नृत्य के भगवान, भगवान शिव का डांसिंग स्वरूप जो है, नृत्य करता हुआ स्वरूप, उसे नटराजा कहा जाता है। The Hindu Hindu god Shiva in his the form of a cosmic dancer is represented in metal or stone in many Shaivite temples, particularly in South India. दक्षिण भारत में कई शिव मंदिरों में धातु या पत्थर की ये मूर्ति जो है, जिसको नटराजा मूर्ति कहा जाता है, वो मौजूद है। और ये मूर्ति जो है ये Chola साम्राज्य की है। It is important piece of Chola sculpture. Chola युग का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रही है ये नटराजा मूर्तियां। Chola शासनकाल में, Chola युग में नटराजा मूर्तियों का चलन जो है वो शुरू हुआ था। इट इज Chola पीरियड जो है, it is well known for its aesthetic and technical fineness of metal structure. बहुत ही सुंदर और तकनीकी कौशल के साथ धातु की मूर्तियां जो है वो Chola काल में बनाई जाती थी। और Chola काल में बनने वाली धातु की मूर्तियों में नटराजा मूर्ति जो है वो सबसे प्रसिद्ध थी। The well-known dancing figure of Shiva as Nataraja was evolved and fully developed during the Chola period, and since then many variations of this complex bronze image have been modeled. Initially, शुरुआत में सबसे पहली बार Chola युग में ही भगवान शिव की ये नृत्य करती हुई मूर्ति बनाई गई थी और बाद में over the period of time इस मूर्ति में बहुत सारे बदलाव किए गए, लेकिन ओरिजिन जो है वो आज भी Chola युग का माना जाता है, Chola समय का माना जाता है। और इस वजह से ये मूर्ति जो है it has been associated with Chola period. तो ये पूरा का पूरा आर्टिकल था किस तरीके से एक archaeologist के ज्ञान और एक्सपीरियंस के आधार पर इतनी पुरानी मूर्ति जिसकी काफी ज्यादा कीमत है अंतरराष्ट्रीय मार्केट में, वो भारत को वापस मिल पाई थी। और हम इस विषय में इसलिए बात कर रहे थे क्योंकि इन archaeologist जिनकी वजह से ये पॉसिबल हुआ था, उनका कुछ दिन पहले निधन हो गया। आई होप हमको विस्तार से ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ में आया होगा। दोस्तों अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, StudyIQ.com या StudyIQ की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल है। इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन बहुत बेहतर बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।